Hey guys welcome back to my YouTube channel, this is Sam and आज के इस video के अंदर गाइस अपन Review करने वाले हैं Bulletstorm Full Clip Edition को। तो अगर आप इस गेम को खेलने का या खरीदने का प्लान बना रहे हो तो प्लीज़ इस video को पूरी देखना, क्योंकि मैंने इस गेम के हर एक एस्पेक्ट को कवर किया है, भले वो gameplay हो, ग्राफिक्स हो या इस गेम की story लाइन, हर एक चीज मैंने कवर की है। तो प्लीज video को पूरी देखना, एक भी पार्ट मिस मत कर देना। तो चलो अब स्टार्ट करते हैं इस गेम को Review करना। तो चलो यार सबसे पहले तो अपन बात कर लेते हैं इस गेम की कुछ basic information and story line की समरी के बारे में। तो यार जो Bulletstorm है ना वो एक फर्स्ट पर्सन शूटिंग गेम है जो कि 2011 के अंदर रिलीज हुआ था। लेकिन इस Review video के अंदर अपन Review करने वाले हैं Bulletstorm Full Clip Edition को, जो कि ओरिजिनल गेम का रीमेक है एंड ये 2017 के अंदर रिलीज हुआ था। Bulletstorm Full Clip Edition को डेवलप किया था पीपल can fly studios ने एंड पब्लिश किया था गियर बॉक्स पब्लिशिंग ने। ये गेम आपको हर एक मेजर प्लेटफॉर्म के ऊपर देखने को मिल जाएगा, भले वो विंडोज हो, प्ले स्टेशन हो, एक्सबॉक्स हो या निंटेंडो स्विच हो, आप इस गेम को हर जगह एंजॉय कर सकते हो। यार ये तो हो गई इस गेम की कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन। अब बात करते हैं इस गेम की story लाइन की समरी के बारे में। तो यार अगर अपन story लाइन की बात करें तो जो Bulletstorm गेम है ना वो ट्वेंटी सिक्स सेंचुरी के अंदर सेट है, जहां अपने को story दिखाई गई है अपने मेन प्रोटैगनिस्ट ग्रेशन हंट की, जो कि एक फॉर्मर ब्लैक ऑप्स सोल्जर है। तो गाइस होता क्या है कि इस गेम का जो मेन एंटागनिस्ट है ना जनरल सरानो, वो क्या करता है कि अपना जो मेन प्रोटैगनिस्ट है ना ग्रेशन हंट एंड उसकी जो टीम है ना उसको ट्रिक करके वो बहुत सारे गंदे काम करवा देता है, लाइक सिविलियंस वगैरह इनको मरवा देता है। तो अब क्या होता है कि अपना जो ग्रेशन हंट है ना वो इस जनरल सरानो से बदला लेना चाहता है। तो बदला लेने के दौरान जो ग्रेशन हंट की शिप है ना वो एक प्लेनेट जिसका नाम है स्टाइगिया, वहां पे क्रैश लैंड हो जाती है एंड यहीं से शुरुआत होती है अपने गेम की। अब वो बदला ले पाता है या नहीं वो तो आपको गेम खेलने के बाद ही पता चलेगा, बट इतना मैं बता सकता हूँ कि इस गेम की जो story लाइन है ना वो बहुत ही बढ़िया है and I am damn sure कि आप इसको एंजॉय भी करोगे। story लाइन के साथ साथ इस गेम के अंदर जो डायलॉग्स वगैरह ये है ना वो भी बहुत ही ज्यादा परफेक्ट है एंड बहुत ही प्रोफेशनली रिकॉर्ड किए गए हैं। ड्रामा मुझे ठीक ठाक लगा, इतना ज्यादा खास भी नहीं था तो इतना ज्यादा बेकार भी नहीं था। बाकी अगर कट सीन वगैरह इनकी मैं बात करूँ तो भाई सच में माइंड ब्लोइंग है, स्पेशली वो गॉडजिला वाला सीन, वो भाई बहुत ही तगड़ा है, वो आप जरूर से देखना। वैसे मैंने इस गेम को लाइव स्ट्रीम किया था अपने ऑक्टेन वाले चैनल पे, तो आप वहां पे जाके भी इस गेम का पूरा gameplay देख सकते हो। तो ओवरऑल अगर मैं बात करूँ तो इस गेम की जो story लाइन है ना गाइस वो बहुत ही ज्यादा एंटरटेनिंग है एंड आप लोगों को भी पसंद आएगी। तो अगर आप एक ऐसा गेम ढूंढ रहे हो जिसकी story लाइन अच्छी खासी हो तो आप Bulletstorm Full Clip Edition जरूर से ट्राई कर सकते हो। तो यार ये तो हो गई इस गेम की कुछ basic information and story line की समरी। अब बात करते हैं इसके gameplay के बारे में। तो यार अगर gameplay की बात करें तो जो Bulletstorm है ना वो एक first person action adventure game है जिसके अंदर अपने को लीनियर gameplay देखने को मिलता है। लीनियर gameplay के साथ साथ इस गेम के अंदर गाइज आप कुछ कलेक्टेबल्स वगैरह ये है उनको भी कलेक्ट कर सकते हो एंड बहुत सारे डिफरेंट गेम मोड्स भी है उनको भी आप एंजॉय कर सकते हो। लाइक इस गेम के अंदर आपको ओवरकिल मोड भी देखने को मिलेगा जो कि बेसिकली न्यू गेम प्लस है, बट इसके अंदर होता क्या है कि आपके जो वेपन्स वगैरह ये है ना वो शुरू से ही फुली अपग्रेडेड होंगे एंड आपका जो एमओ होगा ना वो भी अनलिमिटेड होगा। बाकी ओवरकिल के साथ साथ आप इस गेम के अंदर बहुत सारे कोऑपरेटिव मोड्स भी एंजॉय कर सकते हो, लाइक स्कोर अटैक वगैरह ये है, हॉर्ड मोड है, तो ऐसे बहुत सारे कोऑपरेटिव मोड्स भी आपको इस गेम के अंदर देखने को मिलेंगे। तो gameplay के मामले में गाइज इस गेम के अंदर आपको इतना कुछ ज्यादा इंटरेस्टिंग देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन जो एक्चुअल gameplay है ना गाइज वो बहुत ही तगड़ा है। कहने का मतलब यह है कि इस गेम का जो gameplay है ना वो बहुत ही ज्यादा एंगेजिंग है एंड आपको शुरू से लास्ट तक गेम में बनाए रखेगा। तो यार ये तो हो गई gameplay and features के बारे में बातें। अब बात करते हैं इस गेम के कॉम्बैट के बारे में। तो यार कॉम्बैट के बारे में अगर मैं बात करूँ तो भाई इस गेम के बारे में मुझे जो सबसे बढ़िया चीज लगती है ना वो है कॉम्बैट। भाई बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग कॉम्बैट है इस गेम का। इस गेम के अंदर आपको स्किल शॉट वगैरह ऐसे features देखने को मिलेंगे। मतलब स्किल शॉट का मतलब यह है कि अगर आप कोई स्पेशल टेक डाउन परफॉर्म करते हो ना तो आपको पॉइंट्स मिलते हैं। बाकी आप अपने जो वेपन्स एंड गैजेट्स वगैरह ये है ना उनको अपग्रेड भी कर सकते हो एंड नए नए वेपन्स को इक्विप भी कर सकते हो। इस गेम के अंदर आप स्लाइड भी कर सकते हो एंड इस गेम में आपको बॉस बैटल्स वगैरह ये भी देखने को मिलेगी। तो gameplay एंड कॉम्बैट के मामले में तो मैं यही बोलूंगा गाइस कि इससे बढ़िया गेम आपने कभी भी नहीं खेला होगा। जिस किसी ने भी मेरी लाइव स्ट्रीम देखी थी ना इस गेम की, उनको पूछना कि शुरू से लेके लास्ट तक इस गेम में एक्शन ही भरा पड़ा है। तो अगर आप एक ऐसा गेम ढूंढ रहे हो जिसके अंदर ताबड़तोड़ एक्शन हो एंड उसके gameplay मैकेनिक्स भी बहुत ही ज्यादा स्मूथ एंड एडिक्टिव हो, तो गाइज आपको Bulletstorm जरूर से ट्राई करना चाहिए। तो यार ये तो हो गई gameplay एंड features के बारे में बातें। अब बात करते हैं इस गेम के ग्राफिक्स के बारे में। अब देखो यार यूं तो ये जो गेम है ना वो 2017 के अंदर रिलीज हुआ था, लेकिन still this game looks absolutely gorgeous. भाई इस गेम की साइज देख के इस गेम के जो ग्राफिक्स है ना वो बहुत ही बढ़िया है। टेक्सचर्स वगैरह ये भी बहुत ही ज्यादा क्रिस्प एंड बहुत ही ज्यादा हाई क्वालिटी के हैं। बाकी अगर लेवल डिजाइनिंग की मैं बात करूँ तो भाई इस गेम की जो लेवल डिजाइनिंग है ना वो सच में बहुत ही ज्यादा चुम्मेश्वरी है। आपको हर एक लेवल डिफरेंट एक्सपीरियंस प्रोवाइड करवाएगी जो कि सच में बहुत ही बढ़िया है एक छोटे गेम के लिए। बाकी अगर परफॉर्मेंस की मैं बात करूँ तो इस गेम की जो परफॉर्मेंस है ना ग्राफिक्स के अकॉर्डिंग वो भी बहुत ही बढ़िया है एंड आपको ये इजीली 60 FPS दे देगा लो एंड पीसी में भी। तो अगर आप एक ऐसा गेम ढूंढ रहे हो जिसके अंदर लेवल डिजाइनिंग का वर्क बहुत ही शानदार हो, ग्राफिक्स भी शानदार हो एंड उसकी परफॉर्मेंस भी अच्छी हो, तो गाइज आप Bulletstorm जरूर से ट्राई कर सकते हो। तो यार ये तो हो गई game play, features, graphics, story line and इन सब चीजों के बारे में बातें। अब बात करते हैं मेरे ओपिनियंस के बारे में। देखो यार अगर मैं अपने ओपिनियंस की बात करूँ तो मुझे इस गेम के अंदर कोई भी कमी देखने को नहीं मिली। एक तो ये गेम बहुत ही छोटा है बट जो कंटेंट ये गेम प्रोवाइड करवा रहा है ना वो सच में बहुत ही काबिलियत तारीफ है। ऑनेस्टली इस गेम को मैं 4 बार कंप्लीट कर चुका हूँ, दो तो लाइव स्ट्रीम पे एंड दो वैसे ही नॉर्मली। एंड अभी भी मेरा मन करता है कि मैं इस गेम को खेलता ही रहूँ क्योंकि इसका जो gameplay है ना वो बहुत ही ज्यादा एडिक्टिव है। इस गेम के अंदर मुझे सिर्फ एक ही कमी लगी कि इस गेम की जो story लाइन है ना वो और भी बढ़िया हो सकती थी एंड उसको और भी अच्छे से दिखा सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। एंड इसीलिए मैं इस गेम को रेटिंग दूंगा gameplay के लिए 90, story लाइन के लिए 70 एंड जो ग्राफिक्स है ना उसके लिए भी 90। बाकी अगर आप लोगों ने ये गेम खेला है तो अपनी रेटिंग मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर बताना मत भूलना। तो I hope कि यार ये Review video आपको पसंद आई होगी। अगर आपको ये Review video पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, ऐसी और Review वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।